हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. So ये एक backtesting वीडियो है। आ, बहुत लोग आ, पूछ रहे थे कि अगर सी पी को बाई करने से क्या उनको प्रॉफिट मिल सकता है कि नहीं। तो देखिए, मार्केट में अगर आपको प्रॉफिट चाहिए तो आपको अपने स्ट्रैटेजी पे फिक्स रहना पड़ेगा। बस आप एक सी और पी को बाई कर लो तो वो आपको प्रॉफिट हम दे तो सकता है लेकिन हमेशा नहीं देगा, और मैक्सिमम टाइम ये आपको लॉस ही देगा। फॉर एग्ज़ाम्पल, चलो मैं आपको एक backtesting, एक दिन का backtesting करके देख दिखाता हूँ, एक या दो दिन का। तो लेटेस्ट यहाँ पर जो एक्सपायरी यहाँ पर है ऑप्स्ट्रा में वो नाइनटीन्थ का है, ठीक है, सॉरी ट्वेंटी नाइन्थ का है। सो ट्वेंटी नाइन्थ का है और हम लोग स्टार्ट डेट रखते हैं ट्वेंटी नाइन का एक्सपायरी है। चलो ट्वेंटी थ्री को देखते हैं, ठीक है। जब निफ्टी का एक्सपायरी लास्ट ट्वेंटी टू को हुआ होगा, ट्वेंटी थ्री को एक नया एक्सपायरी ट्वेंटी नाइन्थ का स्टार्ट हुआ होगा, ठीक है। ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी थर्ड का नौ बजकर सोलह मिनट ऑप्शन चेन में जाते हैं। ऑप्शन चेन में मार्केट ओपन हुआ है नौ बजकर सोलह मिनट पे और मार्केट अभी चल रहा है फोर्टी ट्वेंटी फोर एट हंड्रेड पे। तो मैं पी को दो लॉट बाई कर लेता हूँ, मैं सी को दो लॉट बाई कर लेता हूँ, ठीक है। अब देखो यहाँ पर ऐसा ही ग्राफ बन जाएगा। अब यहाँ पर आप अपना प्रॉफिट एंड लॉस देख सकते हैं। तो मैं इसको टाइम मूव करता हूँ, नेक्स्ट फाइव मिनट माइनस में है three eighty, next five minute minus में है one thirty seven, minus four twenty two, minus four thirty two, one seventy का लॉस है, पाँच सौ दो का लॉस है, ठीक है। अभी चलो पंद्रह मिनट बाद देखते हैं। सात सौ का लॉस है, नौ सौ का लॉस है, अगेन हज़ार के आसपास का लॉस है, छः सौ का लॉस है, छः सौ का लॉस है, नौ सौ का लॉस है। पंद्रह मिनट में टाइम फ्रेम में चेंज करते जा रहा हूँ। एक हज़ार का लॉस है। तो ये आपको हमेशा प्रॉफिट नहीं देगा, ये आपको लॉस ही देगा मैक्सिमम टाइम, ठीक है। चलो ये तो मैंने देख लिया भाई कि ट्वेंटी थर्ड को लॉस हुआ। अभी चलो नेक्स्ट देखते हैं छब्बीस तारीख को। छब्बीस तारीख का backtesting करके देखते हैं। इसको डिलीट करते हैं।
और फिर छब्बीस तारीख का नौ बजकर सोलह मिनट में जब मार्केट ओपन हुआ तो फिर यहाँ पर मार्केट चल रहा था ट्वेंटी फोर नाइन हंड्रेड में। दो लॉट मैंने पी ख़रीदा, दो लॉट मैंने सी ख़रीदा, ठीक है। और चलो अब देखते हैं अगला पाँच मिनट में दो सौ का लॉस, ये छब्बीस तारीख का तीन सौ का लॉस, पाँच सौ का लॉस, सौ का लॉस। पंद्रह मिनट बाद देखते हैं यहाँ पर एक प्रॉफिट मिल गया। चलो यहाँ पर प्रॉफिट मिल रहा है, एक हज़ार का प्रॉफिट, एक हज़ार का प्रॉफिट हुआ था। फिर वन सेवेंटी फाइव का माइनस होता गया है, माइनस हो रहा है, माइनस हो रहा है, आठ सौ एक बड़ा मूवमेंट आ चुका है यहाँ पर सी में, इसीलिए मार्केट अगर साइडवेज हो जाता तो फिर यहाँ पर आपको लॉस देता। चलो एक दिन तो प्रॉफिट मिल गया, छब्बीस को प्रॉफिट मिला है, ठीक है। अभी चलते हैं हम लोग सत्ताईस को। दो लॉट ले रहे हैं तो फिर मैक्सिमम पाँच सौ से हज़ार का ही आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, उससे ज़्यादा का आप एक्सपेक्टेशन भी नहीं कर सकते हो, क्योंकि दो दो लॉट में और कितना ही प्रॉफिट लोगे, ठीक है। तो सत्ताईस तारीख को नौ बज के सोलह मिनट में चलो backtesting करते हैं। मार्केट ओपन होता है यहाँ पर, तो ट्वेंटी फाइव फिफ्टी का दो दो लॉट मैंने बाई कर लिया। अब चलो देखते हैं कि क्या सीन बनता है यहाँ पर। नेक्स्ट फाइव मिनट में माइनस माइनस माइनस, फिर से माइनस, फिर से माइनस। अब पंद्रह मिनट बढ़ाते हैं, फिर से माइनस, हज़ार के ऊपर माइनस हो गया, छोड़ दो, चलो नहीं, नहीं हुआ, ठीक है। हज़ार का लॉस लेने से उससे हज़ार का प्रॉफिट या हज़ार का लॉस, उससे ज़्यादा नहीं, रिस्क रिवॉर्ड भी मेंटेन करना है, ठीक है। सत्ताईस को भी चलो लॉस ही दे दिया है। अब अट्ठाईस को आते हैं, अट्ठाईस को इसको डिलीट करते हैं पहले, ठीक है। नौ बज के सोलह मिनट अट्ठाईस को निफ्टी कहाँ पर ओपन हो रहा है, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड पे ओपन हो रहा है। दो लॉट इसको ख़रीदा, दो लॉट पी को ख़रीदा। अब देखो यहाँ पर क्या सीन बनता है। प्रॉफिट मिला है, फिर से लॉस गया पाँच, फिर से लॉस में चला गया, बीस रुपये का लॉस, तीन सौ का लॉस, पंद्रह मिनट चेंज करते हैं, पाँच सौ का लॉस, सात सौ का लॉस, फिर से सात सौ का लॉस, सात सौ का लॉस, नौ सौ हज़ार का लॉस, ठीक है। चलो इस दिन भी काफ़ी देरी हो गया, बहुत बहुत देरी मार्केट में नहीं रहना है, हज़ार के आसपास का लॉस मिला, निकल लेना है। तो अट्ठाईस को भी हम लोग लॉस में ही है, एक ही दिन का प्रॉफिट हुआ है, ठीक है। और अब ट्वेंटी नाइन का करते हैं, इसको डिलीट करो, इसको डिलीट करते हैं। अब ट्वेंटी नाइन को मार्केट कहाँ पर ओपन हो रहा है, एक्सपायरी है उस दिन। ट्वेंटी नाइन को मार्केट हो रहा है ट्वेंटी फाइव फिफ्टी में, तो मैं दो लॉट इसको ख़रीद लेता हूँ, पी को दो लॉट सी को ख़रीद लिया।
अब चलो देखते हैं अगले पाँच मिनट में क्या मिलता है। प्रॉफिट मिला है, प्रॉफिट मिला है, प्रॉफिट है, माइनस किया है, पाँच सौ का प्रॉफिट दिखा था, आ, फिर से चार सौ का प्रॉफिट, हज़ार का प्रॉफिट। वाह, तो दो दिन हम लोग प्रॉफिट में थे और दो दिन प्रॉफिट में थे और हम लोग स्टार्ट किए थे ट्वेंटी थ्री से, ट्वेंटी थ्री दो दिन प्रॉफिट में थे और बाकी का तीन दिन लॉस में थे। ठीक है, तो अल्टीमेटली हम लोग वीक अगर क्लोज़ कर रहे हैं तो लॉस में ही क्लोज़ कर रहे हैं। तो बहुत ही अच्छा स्ट्रैटेजी ये नहीं है CE PE को बाई करना। हाँ, आप ऐसा कर सकते हो कि आप CE PE को बाई कर लो और उसके बाद आपको दिख रहा है कि जहाँ पर मूवमेंट ज़्यादा है तो वहाँ पर आप अपना क्वांटिटी को ऐड कर सकते हैं ताकि आपको एक अच्छा प्रॉफिट वहाँ पर मिल सके और दूसरे को आप आ, हटा सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं। तो ये एक backtesting था, आ, ये मेरा प्रीमियम अकाउंट है ऑप्स्ट्रा का। तो होप अगर आपको ये वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो मैं ऐसे backtesting और भी स्ट्रैटेजीज़ का लेके आऊँगा। और अगर आपको वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ आप लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, इससे हमारा मोटिवेशन बढ़ता है। Thank you so much for watching this video. मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।